बैंक्टेस परवत पर माता अंजनी तपस्याकर नहीं थी एक दिन सूर भगवान को अर्ग दे रही थी अर्ग देने के लिए दौन हाथ ऐसे किये उसी समय एक चील जो भगवान राम के जनम के लिए खील अगनी से प्रकट होई थी तो माता कैकई के हाथ से खीर पकड़ करके लेकर वह चील उड़ गई और भागी भागी जा रही थी पवन का जखोरा लगा और चील के हाथ से वह खीर जूट गई और माता अंजनी के हाथ में वह खीर आ गई भगवान का प्रसाथ मान कर माता अंजनी ने उस खीर को पा लिया उसी खीर से भै अंजना के लाल बाल हनुमान हनुमान जी ने गगन में ये छलांग मारी शूर भगवान को ब्रेक भास्ट में खा गए अंधेरा मच गया देउता बोले लाइट गाया बोले कैसे चले गई एरे बोले अंजना के लाल ने कर दिया कमाल ब्रेक फास्ट मैं खा गए भाई सार बड़ी मुश्किल से छोड़ा बड़ी मुश्किल से बाहर में काला सूर भगवान ने गौर से देखा हुआ देखने में तो बाल हम हैं लाल फिर भी इतना कमाल सूर देउता का भी दिमाग खराब बाद में धन हैनल जी बाद में हनल जी जब बड़े भर तो सूर देउता को ही अपना गुरू बनायो अब जब दोबारा गए तो हनल भगवान भूले आप गुरू जी बन जाओ हमें चेला सूर भगवान ने गौर से देखा कि हनमान जी बोले गुरुजी गुरु दक्षना लेओ शूर्व भगभभन ने सोचा कि चेला खतरना कि ऐसे चेलों से ज़्यादा फसना नहीं चाहिए सूर्भभभभन भुने भाई दक्षना में दो कुछ चाहिए नहीं हमारा एक बेटा है सनी देौ हमारी बात नहीं मानता उसी को लिया हनमान जी इतनी चोटी भान अभी जातें on लंका मैं जब रामण के पास उल्टे लटके थे सनी डियो हनमान जी पहुंके बोले च्वेस क्या हुआ आथे पेट की मूड में आगए लबान जी बोले वो उल्टे क्यों लटके क्यों राममर है लटके रहो सब उल्टा हो गया हमाने तो उल्टा दिखड़ा दिन में तारे रात में सूरज हमारा कोई ठेकाना नहीं है तुम्हें सीधा करो पता चले तुम हमको इचिभग जा तब सनी देव बोले हमान जी हम आपको बचन देते हैं आप तो आप के किसी भी भक्त के ऊपर ह जो आपकी फूजा करेगा उसको कभी सनी नहीं सताएगा कर वीडियो चलेगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बैन नोटिफिकरिशन को आल पर सेट करना ना भूलें जैस्त्री गाम